ताजमहल पर न्यू ईयर के दौरान होने वाली भीड़ का असर दिखाई देने लगा है। यही वजह है कि वीकेंड के अलावा अब नॉर्मल दिनों में भी ताजमहल के दीवाने अब ताज को निहारने के लिए पहुँच रहे हैं।
न्यू ईयर के दौरान ताजमहल को निहारने का क्रेज सैलानियों में देखा जा सकता है। यही वजह है कि वीकेंड के अलावा अब नॉर्मल दिनों में भी ताज के दीवाने ताज को निहारने के लिए पहुँच रही हैं। धीरे धीरे ताज पर सैलानियों की संख्या में इजाफा देखने को मिल रहा है। वीकेंड के दौरान ताजमहल का चौसठ हज़ार पर्यटकों ने दीदार किया। वहीं सोमवार को उनतीस हज़ार सात सौ चौदह सैलानियों ने ताज को निहारा। लगातार सैलानियों की बढ़ती संख्या में व्यापार ने भी राहत की सांस ली है।
व्यापार तो हर साल होता है, कोविड के चक्कर में रुका हुआ था और ये इस साल हमें बहुत उम्मीद है पर्यटक आने की, क्योंकि लेकिन दोबारा से जो कोविड का मामला आया है हाँ दोबारा जो कोविड का मामला आया है, इससे आशंका है कि पर्यटक भयभीत ना हो जाए।
बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और न्यू ईयर पर अधिकांश भीड़ होती है और भीड़ के साथ साथ हम ये चाहेंगे कि ऐसा ही जो है इसमें अपने कर्मचारियों की संख्या बढ़ाएँ। उसके साथ साथ जो टिकट में मारा मारी होती है वो टिकट की व्यवस्था दुरुस्त हो जो है, जिससे यहाँ पर विजिटर लोग आते हैं, समझे ना, और यहाँ से एक सैलानी एक अच्छा संदेश लेके जाए, जिससे आने वाले समय के अंदर हमारा व्यवसाय और प्रगति के पथ पर हो जो है।
तो जैसा मैं सोचता हूँ कि हम भारतीय हैं, फुल इम्यून है और पूरा देश हमारा वैक्सीनेटेड है तो हमें तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है और वैसे भी हमारी इम्यून पावर ज़्यादा होती है, हम लोग चाइनीज़ फाइनीज़ नहीं हैं और ना ही हमें किसी से डरने की ज़रूरत है। हाँ, लेकिन प्रिकॉशन हमें रखना चाहिए कि मास्क पहनना चाहिए और डिस्टेंस थोड़ा सा रखें तो इससे बेहतर रहेगा। बाकी तो मुझे नहीं लगता कि हमें अफेक्ट पड़ेगा किसी भी चीज़ से।
हालाँकि पर्यटन सीज़न आने के बाद ये पहला मौका होगा जब सैलानियों की संख्या में इजाफा देखने को मिल रहा है, क्योंकि वीकेंड के दौरान ही ताजमहल पर्यटकों से गुलजार रहता था। लेकिन क्रिसमस के बाद सैलानियों की बढ़ती संख्या पर्यटन उद्योग से जुड़े व्यापारियों के चेहरे पर खुशी लाने का काम कर रही है। हालाँकि ट्रैफ़िक व्यवस्था के चलते ताजमहल के आसपास के व्यापारियों का व्यापार ठप पड़ा है, जिसको लेकर किसी भी जिम्मेदार अधिकारियों का कोई ध्यान नहीं है। सी न्यूज़ के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।